तलाक के कितने समय के बाद आप दूसरी शादी कर सकेंगे? जी हाँ, ये हमारा प्रश्न, इस वीडियो में हम जानेंगे इसका उत्तर। ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, काफ़ी लोगों ने मुझे ये प्रश्न पूछा कमेंट बॉक्स पे। इसका उत्तर ये है कि आपको एटलीस्ट कम से कम 90 दिन का इंतज़ार करना चाहिए। पहले 1974 के पहले क्या था कि कम से कम एक साल का इंतज़ार आपको करना पड़ता था, क्योंकि जो टाइम पीरियड दिया गया था हिंदू लॉ में, अदर मैट्रिमोनियल लॉज में, वो जो टाइम पीरियड था वो एक साल का था। मतलब आज आपका तलाक हुआ, आपको एक साल तक रुकना है। फिर 1976 में जो अमेंडमेंट आया, उस अमेंडमेंट के बाद में इस पीरियड को अपील का टाइम कर दिया गया। अपील मतलब अगर फैमिली कोर्ट ने आपके पिटीशन को डिसाइड कर दिया है, आपको निचली अदालत से तलाक मिल गया है, तो आपको 90 दिन तक का इंतज़ार करना है, क्योंकि 90 डेज़ का जो टाइम होता है अपोजिट पार्टी के पास में होता है कि वो जाए और हाई कोर्ट में अपनी अपील दायर करे। उस कंडीशन पे आपको क्या करना है कि 90 दिनों का इंतज़ार करना है और उसके बाद में फिर आप दूसरी शादी कर सकेंगे। कंडीशन ये है कि या कि ऑपोजिट पार्टी के द्वारा अपील हाई कोर्ट में फाइल ना की हो, हाई कोर्ट के द्वारा कोई स्टे ना दिया गया हो, या कि अगर कोई भी केस हाई कोर्ट में फाइल नहीं किया जाता, 90 डेज़ का पीरियड हो जाता है, उस कंडीशन में भी आप दूसरी शादी कर सकते हैं। फ़र्क नहीं पड़ता कि आप पति हैं या पत्नी। अब जो डाइवोर्स भी होता है वो तीन तरीके से, म्यूचुअल डाइवोर्स, एक्स पार्टी या कॉन्टेस्टेड डाइवोर्स। म्यूचुअल डाइवोर्स के केसेस में अमूमन समय की कोई परिभाषा नहीं है, क्योंकि वहाँ पर अपील का कोई प्रोविजन नहीं होता, लेकिन फिर भी ऐसा माना जाता है कि आपको फिर भी 90 दिन का इंतज़ार करना चाहिए। और ऐसा ही कॉन्टेस्टेड डाइवोर्स के केस में होता है, एक्स पार्टी के डाइवोर्स के केस में होता है। एक्स पार्टी का जब कभी भी डाइवोर्स हो, थोड़ा ज़्यादा समय आप रुक जाएं। उसके पीछे कारण ये है, कई बार आपको एक्स पार्टी डाइवोर्स तो मिल जाता है, लेकिन प्रॉब्लम ये आती है कि ऑपोजिट पार्टी को उसके बारे में जानकारी ही नहीं। जब जानकारी लगती है तो वो आपके ऊपर में एक केस दर्ज करते हैं जो कि फोर्स या फैब्रिकेटेड मैरिज या फैब्रिकेटेड मैरिज को दिखा करके आपने कोर्ट से जो जजमेंट डिक्री लिया उसको चैलेंज करते हैं, या कि एड्रेस आपने कुछ मेंशन किया था वाइफ कहीं और, तो उनको इंटीमेशन नहीं होता, इन्फॉर्मेशन नहीं होती और तलाक हो जाता। तो काफ़ी सारे ऐसे केसेस होते हैं। इस वजह से जो कॉन्टेस्टेड डाइवोर्स का मैटर होता है वहाँ पर जहाँ पर एक्स पार्टी दिया गया है, वन साइडेड डाइवोर्स दिया गया है, मतलब पति को तलाक मिल गया, पत्नी को उसकी सूचना नहीं है या बार बार नोटिस जाने पे भी वो नहीं आई, तो वहाँ पर आप कम से कम छः महीने का इंतज़ार ज़रूर करें। आपको इस बारे में ध्यान रखना चाहिए। लेकिन अगर कोई भी शादी इस ड्यूरेशन में हो जाए, मान लीजिए मेरा तलाक आज हो गया और मैं अगले महीने ही शादी कर लेता हूँ, तो ऐसी शादी कानूनी मान्यता नहीं रहेगी। इस वजह से आपको कम से कम तीन महीने इंतज़ार करना ही करना है, मैंडेटरी पीरियड है। और अगर आपको बहुत ज़्यादा हड़बड़ी, जल्दबाजी है, तो आप हायर कोर्ट से फिर ऑर्डर लेकर के आइए, आपको उस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। तो आपको ये ध्यान रखना है वो पीरियड क्या है, वो नब्बे दिनों का पीरियड है अगर आप दूसरी शादी तलाक के बाद करना चाहते हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। साथ ही साथ किसी परेशानी के लिए अगर आप बात करना चाहें, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल लिंक है जहां से डायरेक्टली अपॉइंटमेंट बुक करके हो जाएगी आपकी और मेरी बात। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित रहें।